Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज का ये कंपैरिजन वीडियो ऑटोमोबाइल व्हीकल्स में यूज होने वाले 2-stroke engine और 4-stroke engine के बीच में होगा। हालांकि आज के टाइम पे जितने भी व्हीकल्स आते हैं उन सब में 4-stroke engine ही लगा हुआ होता है, लेकिन आज भी आपको सड़कों पे बहुत सारे 2-stroke engine से चलने वाली गाड़ियां भी दिख जाएगी। तो टोटल 20 अलग-अलग पॉइंट्स में मैं इन दोनों ही टाइप के इंजन को कंपेयर करूंगा और आपको बताऊंगा किन पॉइंट्स पे 2-stroke engine बेहतर और किन किन पॉइंट्स पे 4-stroke engine बेहतर है। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड्स, सबसे पहला पॉइंट है ऑपरेशन। तो मैं आपको बताऊं, बहुत से लोगों को ये लगता है कि 2-stroke engine में 2 स्ट्रोक होते हैं और 4-stroke engine में 4 स्ट्रोक होते हैं, 4 स्ट्रोक होते हैं, जबकि ऐसा सोचना बिल्कुल गलत है। जो 2-stroke engine है वहां पे भी 4 स्ट्रोक होते हैं, intake stroke, compression stroke, combustion stroke और एग्जॉस्ट स्ट्रोक, और ये सारे स्ट्रोक 4-stroke engine में भी होते हैं। difference बस ये है कि जो 4-stroke engine है उसमें जो आप देख सकते हो यहाँ हमारे पास ये है crankshaft. तो इस crankshaft का जब 2 बार crankshaft कंप्लीटली घूम जाता है तो उसके बाद ही जो 4-stroke engine है वहां पे एक power स्ट्रोक कंप्लीट होता है। लेकिन 2-stroke engine में ये जो crankshaft है वो सिर्फ एक बार घूमता है और इंजन का जो power स्ट्रोक है वो कंप्लीट हो जाता है। वैसे जो 4-stroke engine है उसमें चारों स्ट्रोक किस तरह से होते हैं और 4-stroke engine किस तरह से काम करता है और 2-stroke engine किस तरह से काम करता है, इसके ऊपर में एनिमेशन के साथ मैंने डिटेल वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उस वीडियो को देख के आप इन दोनों ही टाइप के इंजन के वर्किंग को ज़्यादा अच्छी तरह से समझ सकते हो। चलिए, कंपैरिजन का जो अगला पॉइंट है वो है power आउटपुट। अब मैं आपको बताऊं कि जो 4-stroke engine है उसका power आउटपुट वो ज़्यादा होता है 2-stroke engine के मुकाबले। ज़्यादा इसलिए होता है कि जो 4-stroke engine होता है वहाँ पे इनटेक स्ट्रोक के टाइम पे जो फ्रेश जो हमारा एयर और जो fuel का मिक्सचर है वो आता है, और जो एग्जॉस्ट स्ट्रोक है वहाँ पे पूरा का पूरा जो एग्जॉस्ट गैसेस है जो कि fuel के कंबशन की वजह से, जलने की वजह से प्रोड्यूस हुआ है, वो सारा बाहर निकल जाता है। लेकिन 2-stroke engine में चूंकि एक ही टाइम पे एक ही बार जब हमारा पिस्टन नीचे आ रहा होता है उसी टाइम इंटेक भी होता है और एग्जॉस्ट स्ट्रोक भी होता है, तो वहाँ पे कभी-कभी देखा गया है कि जो एयर और fuel है, यानी जो फ्रेश fuel है और जो, जो जला हुआ गैस है वो आपस में मिल जाते हैं, तो power आउटपुट कम हो जाता है 2-stroke engine का, 4-stroke engine का ज़्यादा होता है। अगला जो पॉइंट है वो है fuel की एफिशिएंसी, या हम लोग इसे mileage कह सकते हैं। तो पहली बात तो देखिए, जो fuel का कंजम्पशन है वो कम होता है 4-stroke engine में। दूसरी बात, जितना भी fuel इंजन के सिलेंडर के अंदर में आता है वो सारा का सारा fuel अच्छी तरह से जल जाता है, कंबशन प्रॉपर होता है, कंप्लीट होता है, इसलिए 4-stroke engine में fuel की एफिशिएंसी बेहतर होती है और mileage बेहतर देखने को मिलता है। 2-stroke engine में जो fuel का कंबशन है वो प्रॉपर या कंप्लीट हमेशा नहीं हो पाता है, तो इनका mileage इनके मुकाबले थोड़ा कम हो जाता है।
अगला जो पॉइंट है वो है इंजन का डिज़ाइन। तो जो 4 स्ट्रोक इंजन होता है उसका डिज़ाइन थोड़ा कॉम्प्लेक्स होता है, कॉम्प्लिकेटेड होता है, इसलिए होता है क्योंकि 4 स्ट्रोक इंजन में बहुत सारे एडिशनल पार्ट्स होते हैं जो कि 2 स्ट्रोक इंजन में नहीं होते हैं। जैसे कि आपको 4 स्ट्रोक इंजन में इंटेक जो हमारा वाल्व है, एग्जॉस्ट वाल्व है, वो सब देखने को मिलता है। 2 स्ट्रोक इंजन में इंटेक पोर्ट और एग्जॉस्ट पोर्ट होता है। तो डिज़ाइन ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है 4 स्ट्रोक इंजन का। अगला जो पॉइंट है वो है वेट। अब चूंकि ज़्यादा पार्ट्स होते हैं इसलिए 4 स्ट्रोक इंजन का जो वेट होता है, जो वजन होता है, वो 2 स्ट्रोक इंजन के मुकाबले ज़्यादा होता है। अगला जो पॉइंट है वो है थर्मल एफिशिएंसी। अब थर्मल एफिशिएंसी को आसान लफ्ज़ों में समझने की कोशिश करें तो जो power प्रोड्यूस हो रहा है fuel के जलने की वजह से, उसमें से कितना power इंजन का जो पीछे का चक्का है वहाँ तक पहुँच पा रहा है, यानी कि वर्क में बदल जा रहा है वो power. तो मैं आपको बताऊँ कि जो हमारा 4 स्ट्रोक इंजन है उसका थर्मल एफिशिएंसी वो बेहतर होता है। जो इंजन power प्रोड्यूस करता है वो रोटेशनल power ज़्यादा अच्छी तरह से पीछे के चक्के तक पहुँच पाता है 2 स्ट्रोक इंजन के मुकाबले। अगला जो पॉइंट है वो है मैकेनिकल एफिशिएंसी। अब ये जो जुड़ा हुआ है वो जुड़ा हुआ है कि पार्ट्स कितने हैं। तो जो इंजन रोटेशनल power प्रोड्यूस कर रहा है वो है जो, जो हमारा गाड़ी का जो ड्राइविंग व्हील है वहां तक पहुंचते पहुंचते ज़्यादा लिंकेजेस, ज़्यादा पार्ट्स, ज़्यादा गियर्स से होके गुजरता है। इसलिए जो मैकेनिकल एफिशिएंसी है वो 4 स्ट्रोक इंजन की थोड़ी कम हो जाती है, लेकिन जो 2 स्ट्रोक इंजन है वहाँ पे डिज़ाइन कॉम्प्लेक्स नहीं होता, पार्ट्स कम होते हैं, मैकेनिकल एफिशिएंसी इनकी बेहतर हो जाती है। अगला जो पॉइंट है वो है कूलिंग सिस्टम। मैं आपको बताऊं कि जो हमारा 4 स्ट्रोक इंजन है वहाँ पर आपको एयर कूल्ड इंजन भी मिल जाएंगे, Liquid cooled भी मिल जाएंगे, Oil cooled भी मिल जाएंगे, लेकिन 2 स्ट्रोक इंजन में सिर्फ हमको ज़्यादातर आपको एयर कूल्ड इंजन ही देखने को मिलता है। तो कूलिंग सिस्टम जो 4 स्ट्रोक इंजन का है वो बहुत ही बेहतर होता है। अगला जो पॉइंट है वो है टेम्परेचर, यानी कि जब इंजन काम कर रहा है, इंजन रनिंग में हो, तो इंजन का टेम्परेचर कितना ज़्यादा बढ़ जाता है। तो मैं आपको बताऊं कि लुब्रिकेशन इतना ज़्यादा बढ़िया होता है 4 स्ट्रोक इंजन का और कूलिंग इतना बढ़िया होता है, तो इंजन का टेम्परेचर ड्यूरिंग रनिंग जो है 2 स्ट्रोक इंजन के मुकाबले कम देखने को मिलेगा आपको 4 स्ट्रोक इंजन में। अगला जो पॉइंट है वो है fuel का बर्निंग। तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि जो fuel का बर्निंग होता है इंजन के सिलेंडर के अंदर में, वो ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा कंप्लीट होता है 4 स्ट्रोक इंजन में 2 स्ट्रोक इंजन के मुकाबले में। अगला जो पॉइंट है वो है लुब्रिकेशन सिस्टम, यानी कि जो हमारा इंजन ऑयल है वो किस तरह से काम कर रहा है इन दोनों ही टाइप के इंजन में। तो मैं आपको बताऊं कि जो लुब्रिकेशन सिस्टम की एफिशिएंसी है वो 4 स्ट्रोक इंजन में ज़्यादा बेहतर होती है। हालांकि लुब्रिकेशन सिस्टम का डिज़ाइन भले ही कॉम्प्लेक्स हो 4 स्ट्रोक इंजन में, लेकिन एफिशिएंसी बहुत ही बेहतर होती है 2 स्ट्रोक इंजन के मुकाबले में। अगला जो पॉइंट है वो है इंजन ऑयल कंजम्पशन, यानी कि जो मोबिल है, जो इंजन ऑयल है, वो कितना कंज्यूम हो रहा है। अब अगर आपने दोनों ही टाइप की गाड़ियों को रनिंग किया है तो आपको पता होगा कि जो 2-stroke engine है उसका जो इंजन ऑयल का लेवल है वो ज़्यादा जल्दी घट जाता है, कम हो जाता है 4-stroke engine के मुकाबले। तो मैं आपको बताऊं कि इंजन ऑयल का कंजम्पशन है 4-stroke engine में कम होता है और इंजन ऑयल का जो life है वो भी ज़्यादा होता है 4-stroke engine में। अगला जो पॉइंट है वो है वेयर एंड टीयर, यानी किसी रनिंग पार्ट्स का घिसना। तो चूंकि लुब्रिकेशन इतना ज़्यादा बेहतर होता है 4-stroke engine में, तो जो 4-stroke engine के जितने भी रनिंग पार्ट्स हो उन सब पार्ट्स का जो वेयर एंड टीयर है, जो घर्षण है, उसको ऐसा जो घिसना हो रहा है वो सब कम होता है और पार्ट्स का life भी बढ़ जाता है 4-stroke engine में। तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है। अगला जो पॉइंट है वो है maintenance. तो मैं आपको बताऊं कि दोनों इंजन का डिज़ाइन में चूंकि इतना ज़्यादा difference है तो 4-stroke engine को मेंटेन करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। हालांकि जो एक्सपीरियंस है वो तो कर पाते हैं, लेकिन जो 2-stroke engine के मैकेनिक है उनको 4-stroke engine में शिफ्ट होने में थोड़ा टाइम लग जाता है। तो 4-stroke engine का जो maintenance है या maintenance cost है, सर्विस cost है, वो ज़्यादा होता है और जो पार्ट्स है उनका जो दाम है वो भी बहुत ही ज़्यादा होता है 4-stroke engine में। अगला जो पॉइंट है वो है speed. तो मैं आपको बताऊं कि जो 4-stroke engine है वहाँ पे जो speed का रेंज है वो आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। हर एक सेगमेंट का, हर एक सीसी का, हर एक power आउटपुट का आपको variety of vehicles 4-stroke engine में हमें देखने को मिल जाते हैं, जबकि जो 2-stroke engine था तो वहाँ पे उतना वैरायटी हम लोग को देखने को नहीं मिलता था। अगला जो पॉइंट है वो है torque जनरेशन। अब torque भी बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है अलग-अलग सेगमेंट की गाड़ियों में। तो जो 2-stroke engine है वो हाई RPM में, यानी कि जब इंजन का crankshaft ज़्यादा तेज़ी से घूम रहा है तो उस हाई RPM में ज़्यादा torque 2-stroke engine से हमें मिल जाता है, जबकि 4-stroke engine में जब RPM जो है वो कम हो तब हम लोगों को ज़्यादा torque मिलता है। वैसे torque, RPM और BHP में क्या difference है इसके ऊपर मैं डिटेल वीडियो में ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगला जो पॉइंट है वो है ड्यूरेबिलिटी। तो मैं आपको बताऊं कि जो 4-stroke engine है वो 2-stroke engine के मुकाबले ज़्यादा ड्यूरेबल होता है, ज़्यादा लंबे समय तक चलता है और ज़्यादा बेहतर काम करता है 2-stroke engine के मुकाबले में। अगला जो पॉइंट है वो है पॉल्यूशन। ये भी बहुत ज़्यादा बड़ा मैटर है और कहीं ना कहीं पॉल्यूशन के वजह से ही जो आपका four stroke two stroke engine है उसे बंद कर दिया गया, अब नहीं बनते हैं। तो मैं आपको बताऊं कि जो 4-stroke engine है उसके एग्जॉस्ट से जो धुआं निकलता है उसमें जो पॉल्यूटेंट गैसेस है जैसे carbon monoxide, hydrocarbon, sulphur oxide, nitrogen oxide, इन सब की मात्रा जो 2-stroke engine है उनके मुकाबले कम होती है।
अगला जो पॉइंट है वो है cost. तो मैं आपको बता दूं कि जो cost है वो 4 स्ट्रोक इंजन का 2 स्ट्रोक इंजन के मुकाबले महंगा होता है और 4 स्ट्रोक इंजन की गाड़ियां भी आपको 2 स्ट्रोक इंजन की गाड़ियों के मुकाबले अब महंगी मिलती है हमें। और जो 4 स्ट्रोक इंजन है वहाँ पे जो नॉइज़ है वो भी कम होता है जब ऑपरेशन होता है। तो जो 2 स्ट्रोक इंजन होते हैं वो ज़्यादा नॉइज़ प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन जो हमारा 4 स्ट्रोक इंजन है उनका नॉइज़ कम होता है। तो फ्रेंड्स ये था एक डिटेल कंपैरिजन 4 स्ट्रोक इंजन और 2 स्ट्रोक इंजन के मुकाबले मामले में। और आज के टाइम पे भले ही हमको 4 स्ट्रोक इंजन ही देखने को मिलता है, लेकिन आपने भी शायद कभी चलाया होगा 2 स्ट्रोक इंजन को, तो आपको इन दोनों ही टाइप के इंजन में कौन सा इंजन ज़्यादा पसंद आया ये आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.